हम लोग हर मिनेट अपने फोन या किसी अन्य डिवाइस में फिंगर प्रिंट लोग को यूज करते हैं लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि फिंगर प्रिंट लोग इंटर्नल तरीके से कैसे काम करता है आईए आज इसके पीछे की पूरी साइंस को जानने की कोशिस करते हैं साथियों जब आप Fast Time आप अपने फॉन में fingerprint लोग को enable करते हो तो आपका device multiple time आपके finger को scan करता है finger को scan करने के बाद phone का fingerprint sensor आपके fingerprint को capture करके एक digital template बनाता है फिर उस template को mathematical form में आपके device में encrypted form में store करता है जिसको trusted execution environment भी बोला जाता है जब आप अपने phone को unlock करने के try करते हो तो similar पर क्रिया को phone sensor के द्वारा दोराया जाता है और new capture fingerprint pattern को आपके phone में store आपके actual fingerprint pattern से match करता है अगर match हो जाता है तो आपका phone unlock हो जाता है otherwise आपको access denied बताया जाता है